Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, medical Courses में admission के लिए NEET के अलावा और कौन-कौन से form फिल करने हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो जब से एनएमसी बिल इंप्लीमेंट हुआ है तब से तकरीबन medical Courses में admission NEET स्कोर पर ही होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे mbbs bds Courses में admission के लिए NEET के अलावा और कौन-कौन से form apply करने हैं। तो इंडिया में mbbs bds Courses में admission NEET स्कोर पर ही होता है और अगर आप एब्रोड से भी mbbs करना चाहते हैं तो NEET एग्जाम क्वालिफाई करना जरूरी है। तो अगर आप mbbs bds Courses में admission लेना चाहते हैं तो NEET का application form आपने फिल कर ही दिया होगा। इंडिया में mbbs bds course में admission के लिए NEET 22 रिजल्ट के बाद counseling के लिए एमसीसी और स्टेट्स द्वारा application form फिल करवाए जाएँगे और उसके बाद NEET स्कोर पर मेरिट के अकॉर्डिंग admission होगा। अब counseling के लिए तीन application form ऐसे हैं जो NEET एग्जाम से पहले फिल करने होते हैं। वो हैं केरला स्टेट, आईपीयू और सीएमसी वेल्लूर। इनके फॉर्म ऑलरेडी भरे जा चुके हैं। जब ये स्टार्ट हुए थे मैंने इनके बारे में वीडियो बनाकर बता दिया था। अगर आप केरला स्टेट और आईपीयू के application form फिल करने से वंचित रह गए हैं तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। NEET एग्जाम के बाद इनके फॉर्म फिर से रीओपन होंगे, तब आप अप्लाई कर सकते हैं इन कोर्सेज में mbbs bds के लिए, इन स्टेट्स में admission के लिए। तो लास्ट में सारांश यही निकलता है कि अगर आप इंडिया या एब्रोड में mbbs bds course में admission लेना चाहते हैं तो अभी आपको सिर्फ NEET का application form ही अप्लाई करना था, जो आपने कर ही दिया होगा। counseling के लिए registration NEET एग्जाम के बाद करने हैं। अब बात करेंगे हम ayush कोर्सेज में admission के लिए। तो अगर आप B M S, B H M S, B U M S, B S M S, B N Y S course में admission लेना चाहते हैं तो इसमें भी admission NEET स्कोर पर होता है, चाहे स्टेट हो या फिर सेंटर, सभी के लिए admission NEET स्कोर पर होता है इन कोर्सेज में। तो इनके लिए आपको NEET के अलावा और कोई फॉर्म अलग से अप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में आगे हम बात करेंगे बीएससी नर्सिंग की। तो बीएससी नर्सिंग में admission NEET स्कोर पर होता है, मगर कुछ ऐसे स्टेट्स और इंस्टीट्यूशन हैं जो अपना अलग से एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं, जैसे एम्स हो गया और राजस्थान स्टेट हो गया, अपना अलग से एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं।
तो इसमें सेंट्रल के आठ इंस्टीट्यूशन ऐसे हैं जिनमें admission NEET स्कोर पर होता है, एमसीसी द्वारा counseling करवाकर admission दिया जाता है। और इस बार से आर्मी में भी बीएससी नर्सिंग में admission NEET स्कोर पर होगा। लेकिन तकरीबन स्टेट ऐसे हैं जिनमें बीएससी नर्सिंग में admission NEET स्कोर पर होता है, जैसे महाराष्ट्र स्टेट इत्यादि। तो इसमें आप अपने स्टेट से एक बार अपने स्टेट की वेबसाइट जो इनकी बीएससी नर्सिंग की वेबसाइट है, उससे आप एक बार कंफर्म कर लें कि आपके स्टेट में अलग से form apply होता है या NEET स्कोर पर ही होता है। अब बात करेंगे वेटनरी admission के लिए। तो तकरीबन स्टेट वेटनरी में admission तकरीबन स्टेट्स में NEET स्कोर पर होता है, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जहां पर अलग से एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है, जैसे राजस्थान हो गया, राजस्थान में आरपीवीटी का एग्जाम अलग से कंडक्ट होता है, उसी के स्कोर पर इसमें आगे admission होता है। तो इस प्रकार से आप अपने स्टेट की वेटनरी की वेबसाइट से पता कर लें कि आपके स्टेट में अलग से फॉर्म तो अप्लाई नहीं हो रहा है। सेंटर के लिए इसका आई पी वी टी के लिए admission इसमें NEET स्कोर पर ही होता है। तकरीबन स्टेट में वेटनरी में admission NEET स्कोर पर ही होता है। अब बात करेंगे हम इसमें जो बीएससी एग्रीकल्चर है और बीएससी एग्रीकल्चर के अलावा और बाकी सारे कोर्सेज हैं जिनमें आईसीआर का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। तो आईसीआर का फॉर्म अभी रिलीज नहीं हुए हैं। जैसे ये फॉर्म रिलीज होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। जैसे ये आईसीआर के फॉर्म रिलीज होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे आईसीआर का एग्ज़ाम देते हैं जो मैथ स्ट्रीम से होते हैं और बायोलॉजी स्ट्रीम से होते हैं, वो भी आईसीआर का एग्ज़ाम दे करके एग्रीकल्चर course में admission लेते हैं। इसका मैंने अलग से एक सेपरेट वीडियो बना दिया था आईसीआर की एग्ज़ाम के लिए। तो लास्ट में सारांश यही निकलता है कि अगर आप MBBS, BDS, AYUSH, veterinary, BSc nursing course में admission लेना चाहते हैं तो NEET का application form फिल अप्लाई करना जरूरी है। और वेटनरी और बीएससी नर्सिंग के लिए कुछ स्टेट व इंस्टीट्यूशन के लिए अलग से एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। तो इन दोनों course के लिए आप अपने स्टेट की वेबसाइट पर, इन कोर्सेज की वेबसाइट पर एक बार विजिट कर लें, देख लें कि आपका अलग से एग्जाम कंडक्ट के लिए कोई application form तो फिल नहीं करवाया जा रहा है। तो ये जानकारी थी कि आपको कौन-कौन से form apply करने हैं mbbs, bds के लिए। NEET के अलावा क्या और भी फॉर्म आपको अप्लाई करना है या नहीं करना है, इसके बारे में जानकारी थी। बाकी समय-समय पर जैसे जैसे ये form apply होते हैं हम अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर देते हैं। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।